नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं नेहा, स्वागत है आपका it is neha में। हम कर रहे हैं NTT की प्रिपरेशन, इसके रिगार्डिंग में बहुत सारे वीडियोस अपलोड कर चुकी हूं और जो मॉक टेस्ट है वो आपके डेली बेसिस पे चल रहे हैं, आपके एग्जाम तक चलते रहेंगे। तो आज का जो टॉपिक है वो मॉक टेस्ट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का मॉक टेस्ट। तो इस मॉक टेस्ट में जो है वो टोटल क्वेश्चंस जो हैं वो 50 हैं, टोटल मार्क्स जो हैं वो भी 50 हैं। तो आप अपना जो स्कोर है, जो आपका स्कोर आता है 50 में से, तो आप वो ज़रूर बताएं। अ, ऐसा नहीं हो कि आपने एग्ज़ाम, वो टेस्ट दिया और चले गए, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपका जो भी, अ, स्कोर होता है वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। और अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। फर्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पोषण नीति कब लागू की गई थी? 1993 में, 1990 में, 1995 में, 1994 में। तो जो राष्ट्रीय पोषण नीति थी वो 1993 में, अ, लागू की गई थी। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति कब लागू की गई थी? 1981 में, 1999 में, अ, 2002 में या 2010 में? तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति जो लागू की, की गई थी वो टू, अ, 2002 में की गई थी। नेक्स्ट है, पुरुष में क्रोमोसोम होते हैं X Y, X X chromosome गुणसूत्र, वाई वाई या वाई जेड, तो कौन से होते हैं? तो पुरुषों में जो क्रोमोसोम होत-, होते हैं वो होते हैं क्रोमोसोम एक्स वाई, ठीक है। नेक्स्ट है, अ, जब अंडाणु के एक्स के साथ शुक्राणु का वाई मिलता है तो जन्म लेता है, जन्म होता है लड़की का, लड़के का, दोनों का या कोई नहीं। तो क्या होगा इसका आंसर? तो जब फीमेल में जो होता है वो होते हैं एक्स एक्स और मेल के जो होते हैं तो वो होते हैं एक्स वाई, ठीक है। तो जब फीमेल का एक्स मिलता है और मेल का वाई, तो जो मेल में क्या होता है एक्स वाई, तो वो क्या, अ, किसका जन्म होगा? लड़के का, ठीक है। नेक्स्ट है, बच्चे के लिंग निर्धारण की मुख्य भूमिका होती है पिता की, माता की, दादी की या किसी की नहीं। तो क्या आंसर होगा इसका?
तो लिंग निर्धारण में जो मुख्य भूमिका जो होती है वो होती है पिता की, ठीक है, ना कि माता की। तो उसका ध्यान रखें आप। नेक्स्ट है राष्ट्रीय प्रारंभिक बाल्यावस्था देखरेख एवं शिक्षा ई सी सी ई लागू हुई 2013 में, 2016 में, 2011 में, 2010 में। तो क्या होगा इसका आंसर? जो ई सी सी ई जो लागू हुई वो कब हुई लागू? तो ये लागू हुई थी 2013 में, ठीक है, तो इसका ध्यान रखें आप। नेक्स्ट है, राजीव गांधी क्रेच योजना संबंधित है छः वर्ष से कम उम्र के बच्चों की देखभाल एवं शिक्षा, चार वर्ष से कम उम्र के बच्चों की देखभाल एवं शिक्षा, आठ वर्ष से कम उम्र के बच्चों की देखभाल एवं शिक्षा, या तीन वर्ष से कम उम्र के बच्चों की देखभाल एवं शिक्षा। तो राजीव गांधी क्रेच योजना जो संबंधित है वो किससे है? तो ये जो संबंधित है वो है छः वर्ष से कम उम्र के बच्चों की देखभाल एवं शिक्षा से। तो फर्स्ट ऑप्शन जो इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एकीकृत बाल विकास परियोजना कार्यक्रम के तहत दी जाने वाली सेवाएं कौन कौन सी हैं इनमें से? पूरक पोषाहार, स्वास्थ्य जांच, टीकाकरण या फिर सभी। तो क्या होगा इसका आंसर? एकीकृत बाल विकास परियोजना के तहत। तो इस परियोजना में जो है ये जो तीनों चीज़ें हैं वो तीनों ही इंक्लूड है ये सेवाएं, तो उसका जो आंसर जाएगा सभी। नेक्स्ट है, किस उम्र का बालक गेंद फेंक सकता है? नौ से बारह माह का, छः से नौ माह का, सात से आठ माह का या सात से नौ माह का। तो गेंद फेंकने की बात की जा रही है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो जाएगा नौ से बारह माह। इसको याद रख सकते हैं, एक साल के अराउंड, मतलब एक वन ईयर का जो बच्चा होता है वो गेंद फेंक सकता है। उसके जैसे नौ एक साल है तो ग्यारह महीने, दस महीने, तो उसके अराउंड हो जाएगा ये। तो नौ से बारह माह का राइट आंसर होगा। तो बच्चे ने पूछा रोटी कैसे बनती है, तो जवाब आया सबसे पहले बर्तन लो, फिर आटा छान लो, पानी डालो, आटा गूंद लो और फिर रोटी बेलो, फिर सेको। इस प्रकार बताने में किस बताने पर बच्चे में किस कौशल का विकास होगा? अगर ये क्रियाएं बच्चे के सामने करके पर बताया कि इस प्रोसेस से रोटी बनती है, तो बच्चे में कौन से कौशल का विकास होगा? वर्गीकरण का, क्रमबद्ध चिंतन का, पहचान का, समस्या समाधान का। तो इसका आंसर बताएं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो ये कौशल का जो विकास होगा वो होगा क्रमबद्ध चिंतन, ठीक है, कि वो क्रम के अकॉर्डिंग कि पहले ये चीज़ होगी, उसके बाद ये आएगा, फिर इसके बाद ये आएगा, ठीक है। तो इसका आंसर ये होगा, जब मैंने आपको समझाया था तो मैंने ऐसा ये भी उदाहरण दिया था, और जो अलग है कि जब बच्चे का खिलौना खो जाता है तो मम्मी बताती है तुम्हें, तुमने वहाँ देखा, इसके बाद यहाँ देखा, तो वैसे भी वो चीज़ें होती है सीरियल वाइज कि इसके बाद मुझे ये करना है, ये करना है, तो ये क्या है, क्रमबद्ध चिंतन। नेक्स्ट है, बच्चे को जन्म के कितने घंटों के भीतर माँ का पहला पीला गाढ़ा दूध मिलना चाहिए? सात घंटे के अंतर्गत, छः घंटे, एक घंटे या बारह घंटे? तो क्या होगा आंसर, इसका आंसर? तो इसका जो आंसर होगा, बच्चे को जो है जो दूध मिलना चाहिए वो एक घंटे के भीतर मिलना चाहिए। नेक्स्ट है, एक विशिष्ट प्रकार का दूध है जो दूध पिलाने वाली माता में उत्पन्न होता है और यह मानव के नवजात शिशु में प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया का विकसित होने के लिए अनिवार्य होता है। तो उसमें पूछा गया है कि जो माता का पीला गाढ़ा दूध होता है उसको क्या बोला जाता है? कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉम या फिर ट्रांजिशनल मिल्क या मिनरलाइज मिल्क। तो कोलेस्ट्रॉम बोला जाता है, कोलेस्ट्रॉल बोला जाता है, ट्रांजिशनल मिल्क या कौन सा मिल्क बोला जाता है उसको? तो इसका जो आंसर होगा होगा कोलेस्ट्रॉम, ठीक है, ना कि कोलेस्ट्रॉल। उस जो पीला गाढ़ा दूध होता है माँ का, जो पहली बार जब बच्चा पीता है एक घंटे के भीतर वाला, तो उसको पीले गाढ़े दूध को बोलते हैं कोलेस्ट्रॉम, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बच्चे के लिए, क्योंकि एक एंटीबायोटिक होता है, बच्चे को बहुत सारी बीमारियों से दूर रखता है। जन्म के समय बालक न तो सामाजिक होता है न ही असामाजिक होता है, बल्कि यह समाज निरपेक्ष होता है। यह परिभाषा किसने दी है? हरलोक ने, क्रो एंड क्रो ने, गुड ने, वोल्टेयर ने। तो किसकी परिभाषा है ये? तो ये परिभाषा मैंने आपको आज ही याद करवाई है, तो आप इसका आंसर ज़रूर दें।
तो इसका जो आंसर जाएगा क्रो एंड क्रो। तो ये परिभाषा जो दी गई थी वो क्रो एंड क्रो के थ्रू दी गई थी। नेक्स्ट है, बालक को कब ऊपरी आहार देना प्रारंभ करना चाहिए? दो साल बाद, छः माह बाद, दस माह बाद या एक साल बाद? तो जो बालक को है वो ऊपरी आहार स्टार्ट कर देना चाहिए छः माह बाद, लेकिन ये भी नहीं उसको माँ का दूध बंद कर देना चाहिए, वो भी पिलाते रहना चाहिए, लेकिन जो ऊपर का आहार है दलिया वगैरह वो भी स्टार्ट कर देना चाहिए। नेक्स्ट है, मनोसामाजिक सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? फ्राइड ने, जुंग ने, एडलर ने या फिर वुडवर्थ ने? तो मनोसामाजिक सिद्धांत जो है वो किसने प्रतिपादित किया है? तो ये जो सिद्धांत प्रतिपादित किया है वो क्या है? एडलर ने, ठीक है। तो उसको ध्यान रखें, मनोसामाजिक सिद्धांत जो दिया था वो एडलर ने दिया था। नेक्स्ट है मनोलैंगिक सिद्धांत, तो उसको मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत भी कहते हैं। किसने प्रतिपादित किया? फ्रायड, जंग, एडलर या वुडवर्थ? तो उसका आंसर बताएँ। तो क्या होगा इसका आंसर? तो जो मनोलैंगिक और मनोविश्लेषणात्मक जो सिद्धांत दिया था वो दिया था फ्रायड ने, ठीक है, तो इसका ध्यान रखें आप। नेक्स्ट है, कोहलबर्ग ने अपने नैतिक सिद्धांत में कितने स्तर बताए हैं? चार, तीन, सात या दो? तो क्या होगा इसका आंसर? तो कोहलबर्ग ने जो नैतिक सिद्धांत दिया है उसमें थ्री स्टेजेस बताई है, लेकिन इनकी भी दो दो स्टेजेस अलग बता रखी है, लेकिन जो मेन है कि pre conventional, conventional, post conventional, तो उसके अंदर जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा थ्री, ठीक है। तो जो स्तर बताए हैं मेनली वो थ्री है, लेकिन जो दो दो अलग अलग है। अगर ऑप्शन में थ्री की जगह सिक्स होता तो भी वो एक आंसर माना जाता। नेक्स्ट, सृजनात्मकता निश्चित सामाजिक उत्पादों के फलस्वरूप नई गतिविधि है, यह परिभाषा किसने दी है? स्किनर ने, जेम्स ड्रेवर ने, टोरेंस ने या स्पे, स्पेंसर ने? तो सृजनात्मकता को लेकर ये परिभाषा किसकी है?
तो ये जो परिभाषा दी है वो दी है टोरेंस ने, ठीक है। ये जो किसने परिभाषा दी? टोरेंस ने दी है। तो ये मैंने आपको बताई थी जब वो उसमें तो इंग्लिश में लिखी हुई थी, तो मैंने इसका जो हिंदी में बताया था, तो ये वाली परिभाषा है। हाँ, तो उसका आंसर जाएगा टोरेंस। अपसारी चिंतन का प्रत्यय किसने दिया है? गिलफोर्ड, जेम्स ट्रेवर, टोरेंस या स्पेंसर? तो क्या होगा इसका आंसर? तो उसका आंसर होगा गिलफोर्ड ने दिया है, ठीक है। तो आप मुझे इसका आंसर ये बताएं कि जो गिलफोर्ड ने जो चिंतन बताए हैं अपसारी और अभिसारी, वो किसको केंद्र में लेके बताए हैं, किस चीज़, किसकी, आ, किस चीज़ के बारे में बताएं कि दो प्रकार के चिंतन होते हैं, तो उसका आंसर बताएं आप। नेक्स्ट है, बहुबुद्धि सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? गार्डनर, स्पीयरमैन, बिने या थर्स्टन? तो क्या होगा इसका आंसर? तो बहुबुद्धि सिद्धांत जो दिया है वो गार्डनर ने दिया है, तो यह बात ध्यान रखें। जो बहुकारक है वो अलग है, बहुकारक जो सिद्धांत दिया है वो थॉर्नडाइक ने दिया है बुद्धि को लेके, जबकि बहुबुद्धि सिद्धांत जो है वो गार्डनर ने दिया है। नेक्स्ट है, अभिप्रेरणा अधिगम का सर्वोत्कृष्ट राजमार्ग है, यह परिभाषा किसकी है? स्किनर, जेम्स ट्रेवर, थॉर्नडाइक या गुड? तो क्या होगा इसका आंसर? तो अभिप्रेरणा को जो अधिगम का सर्वोत्कृष्ट राजमार्ग बताया है वो बताया है स्किनर ने। नेक्स्ट है, कितने वर्ष का बालक हाथ से गेंद कैच कर सकता है? दो वर्ष का, तीन वर्ष का, एक वर्ष का या डेढ़ वर्ष का बच्चा?
तो क्या होगा इसका आंसर? तो जो तीन वर्ष का जो बालक होता है वो गेंद को कैच कर सकता है। नेक्स्ट है, बच्चे का अपने आसपास की चीज़ों के बारे में जानना क्या कहलाता है? शारीरिक विकास, संज्ञानात्मक विकास, भावनात्मक विकास, संवेगात्मक विकास। तो बताइए इसका आंसर। तो बच्चे का अपने आसपास की चीज़ों के बारे में अवेयर होना, जानना कि ये जो फ़ोन है, ठीक है, और ये बेड है, और आसपास की जो भी चीज़ें हैं सारी इनके बारे में जानना कि इधर किचन है, तो ये सारी चीज़ें हैं संज्ञानात्मक विकास है, ठीक है। नेक्स्ट है, कूदना, चढ़ना, रेंगना किस प्रकार के कौशल हैं? Gross motor skill, fine motor skill, दोनों या कोई नहीं। तो कूदना, चढ़ना, रेंगना जो है वो ग्रोस मोटर स्किल्स के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है, जब बच्चा शब्द और वाक्य को सम, समझ समझता हो, मतलब समझ सकता हो, तो वो क्या है? ग्रहण भाषा, रिसेप्टिव, अर्थपूर्ण भाषा, एक्सप्रेसिव, प्रतीकात्मक भाषा मतलब सिंबॉलिक या कोई नहीं। जब बच्चा जो शब्द और वाक्य को समझ सकता है तो वो कौन सी भाषा कहलाती है? जो भाषा के तीन प्रकार हैं उनमें से वो कौन सी वाली भाषा कहलाएगी, ठीक है। जब मैंने आपको पढ़ाया था उस बुक में से, जो मैंने जो एक गवर्नमेंट से ऑथराइज जो बुक थी उसमें से, तो उसमें तीन प्रकार बता रखे थे बच्चों के जो भाषा सीखने के, तो उनमें से ये एक प्रश्न लिया है मैंने। तो इसका आंसर बताएँ। तो जब बच्चा समझने लगता है, समझता है उस चीज़ को, तो वो क्या है, ग्रहण कर रहा है उस चीज़ को, ठीक है, तो रिसेप्टिव है ये। नेक्स्ट है, किस मनोवैज्ञानिक ने कहा है कि बच्चों में भाषा के लिए जन्मजात एलएडी लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस होता है? पियाजे, वाइगोत्स्की, चॉम्स्की या वॉटसन। तो क्या होगा इसका आंसर? तो भाषा विकास के अंदर एलएडी की बात किसने कही है? तो ये जो कही है वो कही है नॉम चॉम्स्की ने कही है। नेक्स्ट है, बच्चे गोला बनाकर बैठे हुए हैं, बारी बारी से कविता गा रहे हैं। इस कविता, इस क्रिया के पश्चात आपको पता चलता है कि रेनू नाम की लड़की बहुत शर्मीली है, जबकि टीना अच्छे से कविता का गान कर रही है। ये आपने कौन सी विधि के द्वारा पता लगाया? प्रश्नावली विधि, अवलोकन विधि, समस्या समाधान या परियोजना विधि? तो इसका आंसर बताएं आप। तो एक बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये।
तो ये जो विधि होगी वो होगी अवलोकनात्मक विधि, ठीक है। तो आपने जो नोटिस किया, देखा कि ये जो रेनू है वो थोड़ा शर्मा रही है, जो पोएम है वो बोल नहीं पा रही है, तो ये सब किसी की वजह से पता चला आपको अवलोकन करने के बाद, ठीक है। नेक्स्ट है, जब बच्चा टूटा फूटा बताता है तथा एक दो शब्द बोलता है तो यह किस प्रकार की भाषा होगी? ग्रहण भाषा, अर्थपूर्ण भाषा, प्रतीकात्मक भाषा या कोई नहीं। तो क्या होगा इसका आंसर? जब टूटा फूटा बोलता है, एक दो शब्द बोलता है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा एक्सप्रेसिव, मतलब अर्थपूर्ण भाषा, ठीक है। नेक्स्ट है, जब बच्चा चिन्ह, चीन है, ये चिन्ह नहीं है, चिन्ह है, चिन्ह, ठीक है, चिन्ह और संकेतों को समझने लगता है और उनका उपयोग करने लगता है, तो उसको समझे आप, चीन नहीं है ये चिन्ह है। तो ग्रहण भाषा, अर्थपूर्ण भाषा, प्रतीकात्मक भाषा या कोई नहीं। तो क्या होगा कि जब चिन्ह और संकेतों को समझने लगता है तो वो कौन सी भाषा के अंतर्गत आएगा? भाषा विकास के अंतर्गत। तो वो होगा प्रतीकात्मक भाषा। इनमें से किसने चौदह संकेत संवेग बताए हैं? जो फोर्टीन जो संवेग बताए हैं, इमोशंस जो किसने बताए हैं? वॉटसन, ब्रिजेज, मैकडूगल, फ्रायड। तो क्या होगा इसका आंसर? तो आप इसका आंसर बताएँ कि किसने फोर्टीन संवेग की बात की है। तो वो है मैकडूगल, ठीक है, जो मूल प्रवृत्तियों का जो सिद्धांत दिया था उसके अंतर्गत बताए थे। नेक्स्ट है राहुल, 10 नवंबर 2018, ठीक है, उस दिन की बात है। आज सुबह बहुत अच्छे मूड में था। वह कक्षा में आया और शिक्षक को बताया कि उसकी दादी उसे मछली घर लेके गई थी, जहाँ उसने बड़ी मछली देखी। ये बताते हुए बहुत उत्साहित लग रहा था। तो ये बच्चे के बारे में किस प्रकार का रिकॉर्ड है? तो पोर्टफोलियो है, एनेक्डोटल रिकॉर्ड है, चेकलिस्ट है या रिज्यूम है? तो उसका आंसर बताएँ आप कि कौन, किस प्रकार का रिकॉर्ड जो है वो है कि जब बच्चे का ही, बच्चे ने जो भी चीज़ें बताई उसका रिकॉर्ड किया गया। तो उसका आंसर बताएँ आप, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो ये जो चीज़ है वो एनेक्डोटल रिकॉर्ड है, क्योंकि इसमें एक स्पेसिफिकली एक इवेंट के बारे में बात की गई है, एक अलग चीज़ है कि इस दिन इसने पर्टिकुलर ये चीज़ें की तो उसको ऐसा ऐसा फील हुआ। तो ये सारी चीज़ें हैं वो एनेक्डोटल रिकॉर्ड में जो मेंशन की जाती है। तो ये एक एनेक्डोटल रिकॉर्ड का एक मॉडल है, परफॉर्मा है। तो नेक्स्ट है श्रेया। तो थर्टी फर्स्ट अगस्त 2018 को अपने परिवार परिवार नाम का एक पेड़ बनाया, ठीक है। उसने अपने परिवार के सभी सदस्यों को लिखा फैमिली, ठीक है ना, फैमिली नाम, लेकिन उसके भाई और बुआ का नाम उसके नाम के ठीक बगल में चिपकाया था। ये बच्चे के बारे में किस प्रकार का रिकॉर्ड है? पोर्टफोलियो, एनेक्डोटल रिकॉर्ड, चेकलिस्ट या रिज्यूमे। तो ये किस प्रकार का रिकॉर्ड है? तो जो पोर्टफोलियो है वो डेली बेसिस पे बनाया जाता है कि आज जो है, आज जो थर्टी अगस्त को ये किया, थर्टी वन को ये किया, फिर वन सितंबर को, फर्स्ट सितंबर को ये किया, सेकंड को, थर्ड को। तो ये डेली बेसिस पे बनाया जाता है कि ये ये चीज़ें की। तो ये जो बनाया जाता है वो पोर्टफोलियो के अंतर्गत आता है, ठीक है। नेक्स्ट है vitamin E, sorry vitamin A की कमी से होने वाला रोग है बेरी बेरी, अस्थि रोग, रतौंधी या त्वचा रोग। तो क्या आंसर होगा इसका? तो विटामिन की कमी, ए की कमी से जो रोग होता है वो रतौंधी रोग होता है। इसमें जो आंखों की रोशनी है वो कम हो जाती है, दिखाई देना कम हो जाता है। नेक्स्ट है संतुलित आहार में कितने तत्व पाए जाते हैं? सात, तीन, छः या पाँच। तो इसका आंसर बताएं आप कि कितने तत्व जो पाए जाते हैं, और आंसर देने के बाद जो सारे जो जितने भी तत्व हैं उनके नाम जो है आप ज़रूर बताएं, कमेंट बॉक्स में मेंशन करें उन संतुलित आहार में जो पाने वाले पाए जाने वाले जो तत्व है। तो जो तत्व पाए जाते हैं वो छह तत्व पाए जाते हैं। तो इनका जो जवाब है आप कमेंट बॉक्स में देंगे। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी समस्या समाधान की वैज्ञानिक पद्धति का पहला चरण है? प्राक कल्पना का निर्माण, प्राक कल्पना का परीक्षण करना, समस्या के प्रति जागरूकता या प्रासंगिक जानकारी को एकत्र करना। तो क्या आंसर होगा इसका? तो ये बताएं आप पहले।
तो जब समस्या समाधान की बात की गई है तो क्या इसमें जो पहला अप्रोप्रिएट कौन सा ऑप्शन बन रहा है? तो सबसे पहले जो चीज़ होनी चाहिए वो होनी चाहिए कि जो समस्या है उसके प्रति जागरूकता होनी चाहिए कि जो समस्या है पर्टिकुलर किस चीज़ पे है, किसके बारे में है, तो वो है समस्या के प्रति जागरूकता। नेक्स्ट है, शिक्षक डैश के अलावा निम्नलिखित सभी को करते हुए समस्या समाधान को विद्यार्थियों के लिए मज़ेदार बना सकता है। ऑप्शन, जब विद्यार्थी स्वयं में कोई कार्य करने की कोशिश कर रहे हों तो उन्हें परिपूर्णता की अपेक्षा करने, मुक्त अंत वाली सामग्री उपलब्ध कराने, मुक्त खेल के लिए समय देने, सृजनात्मक चिंतन के लिए असीमित अवसर उपलब्ध कराने। तो कौन सा जो आंसर होगा वो इस जो फिल इन द ब्लैंक दिया गया है उसमें कौन सा फिल होगा? तो इसका आंसर बताएँ आप। तो जो फर्स्ट ऑप्शन है, जब विद्यार्थी स्वयं से कोई कार्य करने की कोशिश कर रहे हो तो उस उनसे परिपूर्णता की अपेक्षा करने के अलावा, ठीक है, अलावा पूछा है क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़े कि उनको एकदम परफेक्ट, कि ये नहीं उनसे एक्सपेक्ट करना है कि वो एकदम परफेक्टली करें, ये एक्सपेक्ट करें कि वो करने की पूरी कोशिश करें, ठीक है। तो ये था इसका आंसर। तो आपने अगर ये गलत दिया है तो आप पहले पढ़ के ठीक से दे इसका आंसर फिर से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता समस्या समाधान उपागम का विशेष चिन्ह है? तो सही उत्तर प्राप्त करने का सामान्यतया एक उपागम होता है। समस्या केवल सिद्धांत प्रकरण पर आधारित होती है। समस्या कथन में संकेत अंतर्निहित रूप से दिया जाता है या समस्या मौलिक होती है। तो क्या होगा इसका आंसर? तो समस्या समाधान उपागम के बारे में बात की गई है तो वो होगा समस्या कथन में संकेत अंतर्निहित रूप से दिया होता है, ठीक है। विशेष चिन्ह की बात की गई है, ठीक है। तो जो समस्या कथन में जो संकेत होता है वो अंतर्निहित होता है। नेक्स्ट है, डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित समस्या समाधान की प्रक्रिया के चरण है। परिणामों की आशा करना, समस्या की पहचान, समस्या को छोटे-छोटे हिस्सों में बांटना या फिर संभावित युक्तियों की खोजना। तो कौन सा जो ऑप्शन है वो ठीक होगा? तो उसका आंसर बताएं आप।
तो इसका जो आंसर होगा समस्या को छोटे हिस्सों में बांटना के अतिरिक्त, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से समस्या समाधान को क्या बाधित नहीं करता है? अंतर्दृष्टि, मानसिक प्रारूपता, मोर्चाबंदी या निर्धारण। तो क्या होगा इसका आंसर? तो समस्या समाधान की जो बाधित करने की बात की गई है, कौन सी जो बाधा नहीं डालेगा? तो इंसाइट कहेंगे अंतर्दृष्टि को, और जो मानसिक प्रारूपता है उसको मेंटल सेट्स कहेंगे, और जो मो, मोर्चाबंदी है उसको इंट्रेंचमेंट कहेंगे, और जो निर्धारण है उसको बोलते हैं फिक्सेशन। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा अंतर्दृष्टि, ठीक है। अंतर्दृष्टि बिल्कुल भी बातें नहीं करती है, जबकि वो समस्या समाधान को, समस्या को सॉल्व करने में हेल्प करती है इंसाइट। अध्यापिका ने ध्यान दिया कि पुष्पा अपने आप किसी एक समस्या का समाधान नहीं कर सकती है, फिर भी वह एक आ, तो यहाँ पे थोड़ा आप चेंजेस करें तो व्यस्त या, ठीक है, या साथी, ठीक है, या साथी है, ठीक है, मतलब क्लासमेट या कॉमरेड कोई भी हो सकता है साथ में। तो व्यस व्यस्क बोलेंगे मतलब कोई बड़ा, ठीक है। तो वह एक व्यस्क या फिर साथी के मार्गदर्शन की उपस्थिति में ऐसा करती है। तो इस मार्गदर्शन को कहते हैं अंतःक्रिया, पूर्व क्रियात्मक चिंतन, समीपस्थ विकास का क्षेत्र या सहारा देना। तो इस मार्गदर्शन की बात की गई, इस मार्गदर्शन को करने को क्या कहेंगे? तो इसका आंसर बताएँ आप। तो ये जो मार्गदर्शन दिया जाता है वो एक एम क्यू, क्योंकि जो साथी है या फिर जो व्यस्क है वो थोड़ा से ज़्यादा जानने वाला है, तो उसको बोलेंगे मोर नॉलेजेबल अदर, ठीक है। तो ये होता है स्कैफोल्डिंग, सहारा देना। नेक्स्ट है, जब विद्यार्थियों को समूह में किसी समस्या पर चर्चा करने का अवसर दिया जाता है तब उनके सीखने का वक्र बेहतर होता है, स्थिर रहता है, अवनत होता है, समान रहता है। तो क्या होगा इसका आंसर?
तो जब बच्चे एक साथ मिलके किसी आ, किसी चीज़ को ढूंढेंगे, कोई समस्या का समाधान करेंगे, तो वो जो वक्र होगा वो बेहतर होता है, ठीक है। बच्चों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही है? बच्चे जानकारी के निष्क्रिय प्राप्त करता है, बच्चे समस्या समाधान करता है, तो ये करता नहीं है, ये करता वाला करता है, ये सब्जेक्ट वाला। बच्चे वैज्ञानिक शोध करता है, ये वाला। बच्चे पर्यावरण के सक्रिय अन्वेषक हैं। और तो अब इसको जो अपन को बताना है वो इसके अकॉर्डिंग बताना है, बी सी डी सही है, ए बी सी डी सही है, ए बी सी सही है या ए बी डी सही है। तो क्या होगा इसका आंसर? तो एक बार ठीक से पढ़ के फिर बताएँ। तो पढ़ के अच्छे से आंसर दें समझ के, तो क्या होगा इसका आंसर? तो इसमें जो कथन है वो सही बताने हैं। तो जो पहला ऑप्शन है निष्क्रिय प्राप्त करता है, तो वो तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। बच्चे समस्या समाधान करता है, हाँ वो समस्या का समाधान करते हैं जब उनको ढूँढने के लिए दिया जाता है, ऑफकोर्स है। वैज्ञानिक शोध करता है, वो खोजने के लिए, जैसे वैज्ञानिक खोज करते हैं वो भी अपने जो चीज़ों की जो खोज करना पसंद करते हैं किसी के बारे में कि हाँ ये क्या है, उनको सब जानना बहुत अच्छा लगता है। और पर्यावरण के सक्रिय अन्वेषक हैं, ऑफ कोर्स है। तो जो इसका आंसर जाएगा वो जाएगा बी सी डी सही है, जबकि ए सही नहीं है। नेक्स्ट है, एक बच्चा अतीत के समान की अतीत के समान परिस्थितियाँ में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर नई स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है, तो यह किससे संबंधित है? सीखने का सादृश्यता का नियम, सीखने का प्रभाव का नियम, सीखने का प्रक्रिया अभिवृत्ति का नियम या सीखने का तत्परता का नियम। तो ये जो थॉर्नडाइक के जो मुख्य नियम है इस पे आधारित एक प्रश्न है। तो इसका आंसर बताएँ आप क्या होगा? जब वो अतीत के समान परिस्थितियों में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर अगर कोई नई स्थिति में अनुक्रिया कर रहा है तो क्या होगा? तो इसका अर्थ है कि जो बच्चा है वो अपने पुराने जो अनुभव है उनका यूज़ करके वो नई जो कोई कार्य कर रहा है उनमें इंक्लूड करके अब वो नया कार्य कर रहा है, ठीक है। उसको थोड़ा एक्सपीरियंस है, पहले कोई काम कर रखा है, तो वो क्या है, पहले का जो इफेक्ट पड़ेगा उस पर प्रभाव पड़ेगा, तो सीखने का प्रभाव का नियम है ये।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कथन को कौन सा कथन को सीखने की प्रक्रिया की विशेषता नहीं मानना चाहिए? शैक्षिक संस्थान ही एकमात्र संस्थान है जहाँ अधिगम प्राप्त होता है। सीखना एक व्यापक प्रक्रिया है, सीखना लक्ष्य उन्मुखी है, सीखना निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। तो क्या आंसर होगा इसका? तो इसमें विशेषता नहीं मानना है, ये बताना है। तो ये अब आप ठीक से पढ़े प्रश्न को। तो पहला जो ऑप्शन है कि शैक्षिक संस्थान केवल शिक्षण जैसे स्कूल है या फिर नर्सरी स्कूल है या फिर कोई भी स्कूल है, बस वही है जहाँ पे अधिगम प्राप्त होगा और कहीं जो है बच्चे को सीखने को नहीं मिलेगा। तो ये तो ऑप्शन है वो सीधा सही हो जाएगा क्योंकि इसमें नहीं के बारे में बताना है कि जो विशेषता नहीं है तो वो यही है, ठीक है। तो ऑप्शन ए ठीक होगा। नेक्स्ट है, सीखने का अंतर्दृष्टि सिद्धांत किसने बढ़ावा दिया है? गेस्टाल्टवादियों ने, पावलोव ने, जीन पियाजे ने या वाइगोत्स्की ने? जो अंतर्दृष्टि सिद्धांत है तो आप ये भी बताएँ कि अंतर्दृष्टि सिद्धांत जो है वो किसने दिया था। तो इसका जो आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँगे कि किसने प्रॉपर दिया था, एक पर्सन जो थे उनका नाम। तो ये जो सिद्धांत को बढ़ावा दिया था वो गेस्टाल्टवादियों ने दिया था और जो इसका आंसर है वो जो खुद जो थे वो भी गेस्टाल्टवादी थे, ठीक है। उसमें वर्दीमन, कोफका वगैरह भी इंक्लूड थे, लेकिन जो प्रॉपर जो सिद्धांत जो प्रतिपादित किया था अंतर्दृष्टि का वो केवल एक इंसान ने किया था। तो उसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँगे। नेक्स्ट है, एक शिक्षिका अपने आप से कभी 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 भी प्रश्नों के उत्तर नहीं देती है। वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समूह चर्चा है या और सहयोगात्मक अधिगम अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है। यह उपागम डैश के सिद्धांत पर आधारित है, सक्रिय भागीदारिता, अनुदेशनात्मक सामग्री के उचित संगठन, अच्छा उदाहरण प्रस्तुत करना और भूमि का प्रतिरूप बनाना या फिर सीखने की तत्परता। तो क्या आंसर होगा इसका? तो इनमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो एक अप्रोप्रिएट होगा जो एक शिक्षिका इस्तेमाल कर रही है कि जो शिक्षिका है वो खुद उत्तर ना दे के बच्चों से खुद से जो प्रश्न का उत्तर निकलवा रही है।
तो जब बच्चे समूह चर्चा करेंगे, सहयोगात्मक अधिगम करेंगे तो वो क्या है, सक्रिय भागीदारिता होगी, उसमें एक्टिव लर्निंग होगी, तो उसका मतलब है सक्रिय भागीदारिता। नेक्स्ट है डिसग्राफिया क्या है? पढ़ने संबंधी कठिनाई, लिखने संबंधी कठिनाई, बोलने संबंधी कठिनाई या सुनने संबंधी कठिनाई। तो डिसग्राफिया किससे संबंधित है? तो जो डिसग्राफिया है वो लिखने से संबंधित है, ठीक है। जो डिसलेक्सिया है वो पढ़ने से संबंधित है, ठीक है। तो ये सारे कुछ एक प्रकार के कुछ विकार हैं जो अधिगम के अंतर्गत आते हैं। हालांकि मैंने कुछ तो पढ़ा रखे हैं, इसके लिए मैंने आपको बताया भी था, लेकिन इसके लिए भी एक स्पेशल मैं वीडियो बनाने वाली हूँ, क्योंकि आजकल ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, आजकल हर एग्जाम में इसके बारे में पूछा जाता है। तो ये जो है डिसग्राफिया, तो उसमें जो ग्राफ आ रहा है एक लास्ट का वर्ड, तो ग्राफ का मतलब ही लिखने से रिलेटेड है, तो उसका मतलब हो जाता है लिखने में कठिनाई, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों में ज्ञान की रचना करने और, थोड़ा इसमें मिस्टेक है, तो इसमें ये यहाँ पे जो है वो अर्थ है, ठीक है। तो बच्चों में ज्ञान की संरचना करने और अर्थ का निर्माण करने की क्षमता होती है। इस परिप्रेक्ष्य में एक शिक्षक की भूमिका है संप्रेषक और व्याख्याता की, सुगमकर्ता की, आदेश देने की, या फिर कोई नहीं, तो किस प्रकार की भूमिका होगी कि जब रचना करने और एक अर्थ का निर्माण करने की क्षमता अगर पैदा करनी है बच्चों में तो, तो जो एक शिक्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए। तो ये बहुत ही एक अच्छा क्वेश्चन है। तो इसमें जो एक टीचर की जो भूमिका होनी चाहिए वो एक सुगमकर्ता की होनी चाहिए, उनको एक अच्छे से मार्गदर्शन कर पाए, उनको फैसिलिटेट कर पाए कि आपको इस प्रकार से करना है, ना कि एक भाषण देने लग जाए या फिर और कुछ। नेक्स्ट है विकासात्मक कार्य का प्रत्यय दिया था फ्रायड ने, हैविगस ने या फिर एडलर ने या वुडवर्थ ने। तो विकासात्मक कार्य का प्रत्यय किसने दिया था? तो इसका आंसर बताएं आप। तो ये आपका लास्ट ईयर आया हुआ जो प्रश्न भी है, जो 2012 में जो आपका पेपर हुआ था NTT का, तो उसमें आया था। और आज मैंने ये जो वीडियो डाला था तो उसमें भी मैंने आपको समझाया था। तो विकासात्मक कार्य का प्रत्यय जो बताया था वो हैविंगहर्स्ट ने बताया था।
तो उसको ध्यान रखें आप, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि एक बार आ गया तो दोबारा नहीं आ सकता आ सकता है। तो ये थे आपके फिफ्टी क्वेश्चंस। तो क्या स्कोर रहा आपका फिफ्टी में से ज़रूर बताएं, जितना भी रहा हो तो उसको शेयर ज़रूर करें ताकि आपको भी जो कितना नॉलेज हो, आपको कितनी प्रिपरेशन आपकी अच्छी रही है, बेहतर रही है, कितने पानी में हो, तो इसका पता चल सके। तो कैसा लगा है वीडियो ज़रूर बताएं, लाइक करें एंड शेयर करें। एंड इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन प्रेस करें ताकि रोज़ आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम पर मिल जाए। So thank you for watching my videos.